एक पदों का गुणनफल, एक पद का एक पद के साथ गुणनफल। एक पद का गुणनफल समझने के लिए आइए एक उदाहरण लें और प्रयास करें। उदाहरण पाँच एक्स और ऋण चार गुणा दो वाई जेड का गुणा कीजिए। गुणा के चिन्ह का उपयोग करते हुए एक पदों को गुणांकों और चरों में अलग कीजिए। पाँच गुणा एक्स कोष्टक में ऋण चार एक्स वर्ग दो वाई जेड बराबर पाँच एक्स घटा चार गुणा एक्स गुणा एक्स वर्ग दो वाई जेड बराबर ऋण बीस कोष्टक में एक्स गुणा एक्स वर्ग दो वाई जेड बराबर ऋण बीस एक्स की घात एक जोड़ दो वाई जेड बराबर ऋण बीस कोष्टक में एक्स की घात तीन वाई जेड। सभी गुणांकों का साथ साथ गुणा कीजिए, अर्थात पाँच और ऋण चार, फिर सभी चरों का साथ साथ गुणा कीजिए। व्यंजक को सरल करने के बाद सरल करें। हम प्राप्त करते हैं बराबर ऋण बीस एक्स की घात तीन वाई जेड। एक पद का द्विपद के साथ गुणनफल, एक पद का अन्य द्विपद के साथ गुणनफल के लिए हल। वितरण नियम लागू कीजिए। दो व्यंजकों पर विचार कीजिए, अर्थात बराबर तीन एक्स गुणा पांच वाई जोड़ दो, पहला व्यंजक एक पद है और दूसरा व्यंजक द्विपद है। इन व्यंजकों का गुणा कीजिए, फिर सबसे पहले हम गुणा करते हैं बराबर तीन एक्स गुणा पांच वाई जोड़ तीन एक्स गुणा दो, हम प्राप्त करते हैं बराबर पंद्रह एक्स वाई जोड़ छह एक्स। किसी द्विपद का एक त्रिपद के साथ गुणनफल, द्विपद का एक त्रिपद के साथ गुणनफल में वितरण नियम का उपयोग किया जाता है। दो व्यंजक पर विचार कीजिए, x जोड़ y जो द्विपद और x जोड़ y जोड़ y वर्ग दो जो त्रिपद है। वितरण नियम का उपयोग करके उनका गुणा कीजिए। उदाहरण, x जोड़ y और x जोड़ y जोड़ y वर्ग दो का गुणा कीजिए। X जोड़ y, x जोड़ y जोड़ y वर्ग दो, हम प्राप्त करते हैं बराबर x कोष्ठक में x जोड़ y जोड़ y वर्ग दो जोड़ y कोष्ठक में x जोड़ y जोड़ y वर्ग दो, कोष्ठक खोलिए और फिर उनका गुणा कीजिए। हम प्राप्त करते हैं बराबर x वर्ग दो जोड़ xy जोड़ xy वर्ग दो जोड़ yx जोड़ y वर्ग दो जोड़ y वर्ग तीन। व्यंजकों को सरल कीजिए और व्यंजक में सरल पदों की जांच कीजिए। क्या व्यंजक में समान पद हैं? हाँ, xy और yx समान पद हैं।
पदों को पुनः व्यवस्थित कीजिए और उन्हें सरल कीजिए। इस प्रकार हम प्राप्त करते हैं बराबर x वर्ग दो जोड़ दो एक्स वाई जोड़ एक्स वाई वर्ग दो जोड़ y वर्ग दो जोड़ y वर्ग तीन।